Hello friends, welcome to my channel. आप सभी को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। धनतेरस की पूजा करने के लिए हमें चाहिए चौकी, उस पर बिछाने के लिए हमें चाहिए लाल कपड़ा, क्योंकि माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है और उनको लाल रंग बहुत पसंद है, तो हम लाल कपड़ा ले लेंगे। उसके बाद धनतेरस के दिन कुबेर जी की और धनवंतरी जी की पूजा की जाती है। तो अगर आपके पास कुबेर जी की फोटो है तो फोटो ले लीजिए, धनवंतरी जी की फोटो है तो उनकी भी फोटो ले लीजिए। यदि आपके पास धनवंतरी जी और कुबेर जी की फोटो नहीं है तो आप उनको सुपारी रूप में मान करके पूजा कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर लक्ष्मी गणेश जी की भी मूर्तियां ले ली हैं, जो कि मेरे घर की मूर्तियां हैं। धनतेरस के दिन हमारे घर के मंदिर में जो लक्ष्मी गणेश की मूर्ति रखी होती है उनकी पूजा की जाती है, और जो मूर्तियां हम प्रतिवर्ष नहीं लाते हैं लक्ष्मी गणेश जी की, उनकी पूजा हम दिवाली के दिन करते हैं। तो इस प्रकार से पूजा करने के लिए मैंने यहाँ पर रोली अच्छा चंदन ले लिया है, साथ में मैंने धूप बत्ती भी ले ली है। इसके बाद मैंने यहाँ पर हल्दी की गांठ और सुपारी ली है। एक हल्दी की गांठ और एक सुपारी मैं गणेश जी को अर्पित करूंगी और एक सुपारी को मैं भगवान धनवंतरी का रूप मान करके उनकी पूजा करूंगी, क्योंकि मैंने यहाँ पर धनवंतरी जी की फोटो नहीं ली है। इसके बाद फ्रेंड्स, धनतेरस के दिन अगर आप कुबेर जी की पूजा करते हैं तो उनके सामने कुबेर दीपक जलाया जाता है, जो कि एक मुखी होता है। अगर आपके पास इस प्रकार का दीपक नहीं है तो आप मिट्टी का दीपक ले सकते हैं, जो कि एक मुखी होता है, उसमें भी आप कुबेर दीपक जला सकते हैं, या फिर आटा का दीपक बना करके भी आप कुबेर दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। लेकिन आप उसमें लंबी बाती का ही दीपक जलाएं, साथ में वह दीपक शुद्ध देसी घी का होना चाहिए। इसके बाद पूजा करने के लिए मैंने इत्र लिया है, मौली ली है, साथ में मैंने जनेऊ लिए हैं भगवान गणेश को अर्पित करने के लिए, कुबेर जी के लिए और धनवंतरी जी के लिए। अब मैंने धनतेरस की पूजा में माता लक्ष्मी को अर्पित करने के लिए यहाँ पर पांच कमलगट्टा लिए हैं, पांच गोमती चक्र लिए हैं और पांच कौड़ी ली हैं। इसके साथ ही आप आज के दिन अगर कोई सोने चांदी की चीज नहीं लाते हैं तो उसको भी पूजा में रखा जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक सिक्का लिया है जिस पर लक्ष्मी गणेश बने हुए हैं, इसकी मैं पूजा करूंगी। साथ में मैंने यहाँ पर कान के कुंडल लिए हैं। तो आप इस प्रकार से जो भी सोने चांदी की चीज लाते हैं उसको आज के दिन आप पूजा में जरूर रखें, उसकी पूजा करें। इसके अलावा धनतेरस की पूजा में अगर आपके पास नोट की गड्डी है, नई नोट की गड्डी है, तो आप उसको भी पूजा में रखें, उसकी पूजा की जाती है। साथ में मैंने यहाँ पर दक्षिणा ली है पूजा में अर्पित करने के लिए। दक्षिणा आप अपने सामर्थ्य के अनुसार ले लें। अगर आज की पूजा में आप कपूर आरती करना चाहते हैं तो आप कपूर ले लें। इसके बाद मैंने सभी भगवान को आसन देने के लिए, दीपक को आसन देने के लिए अनाज लिया है। अनाज के रूप में आप गेहूं ले सकते हैं, जौ ले सकते हैं या फिर अक्षत ले सकते हैं। ध्यान रखें, अक्षत आप जो भी पूजा में प्रयोग करें टूटे हुए नहीं होने चाहिए। इसके अलावा मैंने यहाँ पर एक कटोरी धनिया लिया हुआ है बिना पिसा हुआ, इसको भी आज के दिन पूजा में रखा जाता है और आज के दिन ही इसको खरीदा जाता है। तो धनतेरस के दिन आप धनिया जरूर खरीदें, साथ में आप बिना पिसा हुआ नमक भी खरीदें, उसको भी पूजा में रखें। भोग के लिए मैंने यहाँ पर खील और बतासे लिए हैं। आरती के लिए मैंने यहाँ पर एक दीपक लिया हुआ है। इसके अलावा धनतेरस के दिन आप जो भी नया बर्तन खरीदते हैं उसको भी पूजा में रखें। चाहे तो आप आज के दिन ही इस बर्तन की पूजा कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं तो दिवाली के दिन भी इस बर्तन की पूजा कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर धनवंतरी जी को अर्पित करने के लिए कुछ जड़ी बूटी ली है, जिसमें मैंने हल्दी ली है, लौंगें ली हैं और मैंने काली मिर्च ली है, तुलसी ली है, तेज़पत्ता लिया है, गिलोय ली है, साथ में मैंने दालचीनी भी ली है। तो आज के दिन धन्वंतरी जी को औषधि अर्पित की जाती है, क्योंकि धन्वंतरी को आयुर्वेद का देवता माना जाता है। फ्रेंड्स, धनतेरस के दिन झाड़ू भी खरीदी जाती है, तो आप आज के दिन झाड़ू की भी पूजा कर सकते हैं और चाहे तो दिवाली के दिन भी कर सकते हैं। इसके बाद मैंने भोग में अर्पित करने के लिए फल लिए हैं और मिठाई ली है और एक लोटा जल लिया है। अब मैंने यहाँ पर कुछ पुष्प लिए हैं भगवान को अर्पित करने के लिए, तो आपको जो भी पुष्प मिल जाते हैं आप ले लें। और माता लक्ष्मी को अर्पित करने के लिए अगर आपको लाल पुष्प मिल जाते हैं तो आप जरूर से ले लें। और धनतेरस के दिन इस तरह के छोटे-छोटे दीपक जलाए जाते हैं जो कि संख्या में तेरह होते हैं। तो ये सरसों के तेल के दीपक जलाए जाते हैं, चाहे तो आप तिल के तेल के भी जला सकते हैं। इसके साथ में आज के दिन एक बड़ा दीपक भी जलाया जाता है जिसको यम का दिया बोलते हैं। यम का दिया किसी के यहाँ पर धनतेरस के दिन जलाया जाता है और किसी के यहाँ नरक चौदस के दिन जलाया जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। पसंद आई हो तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना और कमेंट में ओम गंगणपतये नमः, ओम श्री महालक्ष्मी नमः अवश्य लिखना। धन्यवाद।